How to fix Amazon mic option not showing and missing problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपके अमेज़न पर भी माइक ऑप्शन नहीं दिया गया है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर सबको मिल चुका है माइक ऑप्शन, लेकिन किसी किसी को जो है यहाँ पर माइक ऑप्शन नहीं दिया गया है। ठीक है, तो यदि दोस्तों आपके जो अमेज़ोन है उसमें भी दोस्तों माइक ऑप्शन, माइक का फीचर नहीं है, वीडियो को अंत तक देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, प्रॉब्लम आपका डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा और दोस्तों आपको भी मिल जाएगा माइक ऑप्शन। ठीक है, तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के वही शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाके दोस्तों यहाँ पर हमें जो है टाइप करना है और सर्च करना है अमेज़ोन। तो ऊपर में दोस्तों आप टैप करें, अमेज़ोन को यहाँ पर सर्च करें। उसके बाद दोस्तों अमेज़ोन को अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद जब आपको लेटेस्ट फीचर मिल जाएगा तो दोस्तों उसमें आपको जो है अमेज़ोन का माइक्रोफोन ऑप्शन भी मिल जाएगा। ठीक है, तो बस दोस्तों आप यहाँ पर माइक्रोफोन को इस तरह से पा सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आप यहाँ पर अपडेट कीजिए, उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करके चेक कीजिए। यदि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक अगला सॉल्यूशन करना होगा। आपने अपडेट कर लिया, अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हुआ तो ठीक, नहीं हुआ है ऐप्स पर जाइए, मैनेज ऐप को ओपन करें। मैनेज ऐप इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजर करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली जो है सर्च करना है आपका अमेज़ोन। ठीक है, अमेज़ोन आपको सर्च करना है। अमेज़ोन पर जाके दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपली क्या कर देना है, इसका जो डेटा है उसको क्लियर अप करना है। पहले फोर्स स्टॉप कीजिए, उसके बाद क्लियर डेटा कर दीजिए। क्लियर डेटा करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप बैक कीजिए और ऐप परमिशन पर जाके सारे परमिशंस को यहाँ पर अलाउ करें। जितने भी परमिशन है सबको अलाउ कीजिए। तो सब परमिशंस अलाउ करने के बाद रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस पर जाके इन रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस को भी अलाउ करके ओके कर दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पर बैक करें। बैक करने के बाद डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए। डिवाइस रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा और दोस्तों आपको कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, कोई इश्यू बिल्कुल नहीं होगा। ठीक है, लेकिन मान लीजिए बाय एनी चांस यदि आपको दोबारा से प्रॉब्लम आ जाता है तो री इंस्टॉलेशन का प्रोसेस फॉलो कर लीजिएगा। कैसे करना है, पहले आप इसको जो है अनइंस्टॉल कर लीजिए, उसके बाद प्ले स्टोर पर जाके आप दोस्तों इसको री इंस्टॉल कर लीजिए। ठीक है, तो उसके बाद आपको माइक्रोफोन का ऑप्शन मिल जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो यहाँ पर पसंद आया होगा। Thanks for watching.